नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Present Continuous Tense के बारे में और Present Continuous Tense की अफर्मेटिव टाइप के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये टेंस पे हमारी चौथी वीडियो है। इससे पहले हमने तीन video present indefinite tense means की प्रेजेंट सिंपल टेंस पे बनाई है, जिसमें पहली वीडियो में प्रेजेंट सिंपल टेंस की अफर्मेटिव टाइप को कवर किया है, दूसरी वीडियो में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की नेगेटिव टाइप को कवर किया है और तीसरी वीडियो में प्रेजेंट इंडेफिनिट की इंटेरोगेटिव टाइप को कवर किया है। और इस वीडियो में हम Present Continuous Tense की अफर्मेटिव टाइप को कवर करेंगे और जानेंगे कि Present Continuous Tense की पहचान क्या होती है, इसे यूज़ कब करते हैं, क्यों करते हैं, और काफ़ी सारी एग्जाम्पल करेंगे जिससे कि आपको Present Continuous Tense के बारे में जितने भी डाउट हैं वो सारे के सारे आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Present Continuous Tense की यहाँ पे अफर्मेटिव टाइप हम आज कवर करेंगे। ठीक है, पहचान क्या है Present Continuous Tense की, तो वो जिसके पीछे रहा है, रही है, रहे हैं लगा हो तो वो Present Continuous Tense की टाइप होती है। मीन्स कि वो जा रहे हैं, राम जा रहा है, आ, मेरे पापा जयपुर जा रहे हैं, आपके पापा जयपुर जा रहे हैं, वो खेल रहे हैं, वो खेल रही है, वो गा रही है, वो नहा रहे हैं, वो खाना खा रहे हैं। मीन्स कि जो चल रहा होता है action, any action going on at present, means कि कोई भी एक्शन जो एट प्रेजेंट इस समय पर चल रहा हो उसे हम Present Continuous Tense में कवर करते हैं। ठीक है, तो इसकी हम काफ़ी एग्जाम्पल करेंगे। सबसे पहले हम रूल देख लेते हैं, इसका क्या रूल है। देखिए, रूल एक आपकी बस समझ बनाने के लिए है और जो आपको समझ आएगा वो सारे का सारा एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा। रूल बस ये है कि सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर होता है वो सेंटेंस के टेंस को हम स्ट्रक्चर में डालने के लिए रूल का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो रूल क्या होता है, रूल इसका होता है subject plus is am are plus verb की फोर्थ फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जहाँ I N G कह लीजिए, जहाँ वर्ब की फोर्थ फॉर्म इसको आप कह सकते हो। ठीक है, और सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं जितने भी, वहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब लगेगी वो इज लगेगी। मीन्स कि थर्ड पर्सन सिंगुलर है, दो व्यक्ति किसी के तीसरे के बारे में बात कर रहे हैं, वो तीसरे व्यक्ति को यहाँ पे हमने बात करने के लिए जब हम उसके बारे में बात करते हैं तो इज लगाते हैं। मीन्स कि he is, वो काम नहीं करता है। हम किसी को बता रहे हैं कि वो है जो तीसरा पर्सन है वो काम नहीं कर रहा है, तो वहाँ पे हम इज लगा, लगाएंगे। राम पढ़ने में होशियार नहीं है, मीन्स कि इज लगाते हैं। ठीक है, राम पढ़ रहा है तो राम पढ़ रहा है, हम किसी दूसरे व्यक्ति को तीसरे व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं कि भाई राम पढ़ रहा है। ठीक है, तो इज का प्रयोग करेंगे। और प्लूरल सब्जेक्ट क्या होता है, जो बहुवचन होते हैं उसमें हम आर का प्रयोग करते हैं। We are, they are, you are. ठीक है, he is, she is, is, it is, ये हो गया सिंगुलर। और जो प्लूरल है वो है we are, they are, you are. ठीक है, तो यहाँ पे प्लूरल है और यहाँ पे आपका सिंगुलर है। ठीक है, एक इसमें है जो जो प्रोनाउन है आई, मैं के लिए यूज होता है, उसे हम हेल्पिंग वर्ब एम के एम में काउंट करते हैं, I am, I am, तो ये लगाते हैं हम, ठीक है। He is, she is, it is, और जो प्लूरल में लगता है we are, they are, you are, और आई के साथ एम लगता है, ठीक है। तो ये जो आपका स्ट्रक्चर हो गया, इसका रूल हो गया, वो है subject plus is am are plus verb की फोर्थ फॉर्म। वर्ब की फोर्थ फॉर्म क्या होती है कि जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G प्रयोग कर देते हैं हम, जैसे प्ले का प्लेइंग कर देते हैं, डांस का डांसिंग कर देते हैं, कुक का कुकिंग कर देते हैं, तो ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म होती है। ऑब्जेक्ट आपको पहली वीडियो में बता दिया था कि सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होती है, तो आपको वो बता दिया था, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, अब इसकी कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं कि वह अपना गृह कार्य कर रहा है, he is doing his homework, he is doing his homework, वह अपना गृह कार्य कर रहा है। देखिए ही के साथ इज का प्रयोग किया क्योंकि ही थर्ड पर्सन सिंगुलर था और इज प्रयोग किया। डूइंग ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, डू के साथ I N G का प्रयोग किया है क्योंकि काम चल रहा है, जिसमें काम चल रहा हो, जो ख़त्म ना हुआ हो, उसमें हम डूइंग I N G का प्रयोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है। और रहा है, ये आपको पहचान बताई थी कि जिस सेंटेंस के पीछे रहा है, रही है, वो लगा होता है तो वो प्रेजेंट आपका Continuous Tense होता है। रहा है, रही है, रहे हैं, रहे हैं, ठीक है। राम घर जा रहा है, रहा है यहाँ पे Present Continuous Tense हुआ। राम इज गोइंग होम, इसका प्रयोग हुआ क्योंकि राम थर्ड पर्सन यहाँ पे सिंगुलर है। नेक्स्ट है मैं खेल रहा हूँ, मैं खेल रहा हूँ, I am playing. वह खेल रही हैं, ही इज प्लेइंग. देखिए आई के साथ एम लगा, I am playing, ही के साथ इज लगा, ही इज प्लेइंग. हम हंस रहे हैं, हम हंस रहे हैं, इसमें आएगा वी आर लाफिंग, ठीक है, वी आर लाफिंग। वी के साथ हमने आर का प्रयोग किया। यहाँ से आपको सारी की सारी हेल्पिंग वर्ब के बारे में जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। आई के साथ एम का प्रयोग हुआ है यहाँ पे, I am playing, he is playing, वह खेल रहा है, वी आर लाफिंग, हम हंस रहे हैं। जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मैं सेब खा रही हूँ, मैं सेब खा रही हूँ, I am eating apple, I am eating apples. वह खाना पका रही है, he is cooking food, he is cooking food. हम स्कूल जा रहे हैं, we are going to school. यहाँ पे तीनों की तीनों जो वर्ब की फॉर्म है वो एक ही स्लाइड में आपको दिखाई जा रही है, जिससे आप कंपैरिजन इनका साफ साफ कर सकते हैं कि आई के साथ एम, ही के साथ इज, वी के साथ आर, और सभी के साथ जो वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगी हुई है जिसमें I N G का प्रयोग किया गया क्योंकि काम चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट है कि वह बगीचे में घूम रही हैं, they are walking in the garden. यहाँ पे वर्ब की फोर्थ फॉर्म आर का प्रयोग और रहे हैं, ये Present Continuous Tense की यहाँ पे पहचान है। नेहा बाजार जा रही है, Neha is going to market, Neha is going to market.
तो यहाँ पे जो गो की यहाँ पे I N G लगाया वर्ब की फोर्थ फॉर्म है और रही है, ये Present Continuous Tense की यहाँ पे निशानी है। और रोहन और मोहन गाना गा रहे हैं, रोहन और मोहन गाना गा रहे हैं, Rohan and Mohan singing a song. Singing means कि वो अभी गाना गा रहे हैं, सिंगिंग ए सॉन्ग। और देखिए नेक्स्ट है, हम पूजा कर रहे हैं, we are worshipping, we are worshipping, हम पूजा कर रहे हैं। पिताजी जयपुर जा रहे हैं, father is going to Jaipur, father is going to Jaipur, यहाँ पे फोर्थ फॉर्म लगी है और father is going to Jaipur. मेरा भाई पढ़ रहा है, my brother is studying, my brother is studying, मेरा भाई पढ़ रहा है। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।